आज सुबह उठे ना तो मेरा बेटा कहने लगा, मम्मी, मुझे हैप्पी हैप्पी बिस्किट वाला cake खाना है। और मॉल से हम ना हैप्पी हैप्पी बिस्किट का बड़ा पैक ले आए थे तो उसमें से हमने तीन पैक निकाली और तीन पैक का हम बना रहे हैं हैप्पी हैप्पी बिस्किट वाला cake. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो पैकेट को ओपन करेंगे, उसके बाद biscuit को इस तरह से हाथ से तोड़ लेंगे, फिर एक जार में ऐड करेंगे और उसमें ऐड करेंगे दो चम्मच चीनी और इसे ग्राइंड करके एकदम इसका पाउडर बना लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बढ़िया सा फुल क्रीम गुनगुना दूध। तो आधा ग्लास गुनगुना दूध हमने फुल क्रीम ऐड करके बढ़िया से देखिए बैटर बना लिया है। उसके बाद हमने आधे ग्लास से थोड़ा सा कम दूध और ऐड किया और उसे फिर से बढ़िया से मिक्स कर दिया है। तो लीजिए हमारा बढ़िया सा cake के लिए बैटर बनकर तैयार है। उसके बाद हमने लिया बटर पेपर, फिर हमने क्या किया, cake टिन को रख करके उसी के आकार में देखिए बढ़िया सा बटर पेपर को कट कर लिया है पिज्जा कटर से, चाहे तो चाकू से कट कर लीजिए। और इसके बाद हम बटर पेपर को cake टिन में डाल देंगे और उस पर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल, साइड में भी लगा देंगे इस तरह से। और फिर हमने जो biscuit का बैटर बना करके रखा हुआ है ना, उसमें हम डाल देंगे एक पाउच इनो। यहाँ पे हमने ग्रीन वाला सैसे यूज किया है, आप चाहें तो ब्लू वाला सैसे भी यूज कर सकते हैं। और इनो को बढ़िया से बैटर के साथ मिक्स करने के बाद cake टिन में डालेंगे, इस तरह से ठोकेंगे थोड़ा सा, जिससे कि इसमें बबल्स ना बने। और फिर फटाफट रख देंगे इसे ओवन में। और देखिए यहाँ पर हमने माइक्रो मोड ऑन किया है, 5 मिनट का टाइमर लगाया है और फिर स्टार्ट कर दिया है। तो लीजिए हमारा cake बनना स्टार्ट हो गया है। और 5 मिनट के बाद ओवन खुद से ऑफ हो गया और उसके बाद हमने निकाल लिया cake को बाहर। cake को किसी चीज़ से पकड़कर ही बाहर निकालें, बहुत गर्म होता है ना cake टिन। और फिर हमने भाई टूथपिक लेकर के उसे cake में चुभोया, तो देखिए टूथपिक एकदम हमारी क्लीन निकली, मतलब हमारा cake बन करके तैयार हो गया। फिर हमने क्या किया, cake को ठंडा होने के लिए एक साइड में रख दिया और चार ले ली हमने chocolate. तो यहाँ पे हमने ली है डेयरी मिल्क chocolate और उन्हें हाथ से तोड़ लिया। उसके बाद हमने एक कटोरे में थोड़ा सा पानी लिया, उसे हमने बढ़िया से गर्म कर लिया। फिर उसके बाद हमने गैस को ऑफ कर दिया, उसमें हमने chocolate को मेल्ट होने के लिए उसी कटोरी को रख दिया। और देखिए अभी cake ठंडा हो गया है, तो चलिए अभी cake को निकाल लेते हैं प्लेट में। तो एक प्लेट को रखेंगे ऊपर साइड में, उसके बाद उसको पलट देंगे, हल्के हल्के हाथ से थपथपाएंगे। और लीजिए हमारा बढ़िया सा cake बन करके तैयार है 5 मिनट में। और अब इसके ऊपर लगा देंगे मेल्ट की हुई chocolate. तो 3 से 4 चम्मच ऊपर डालेंगे इस तरह से और पूरे पर अच्छे से फैला देंगे। थोड़ा सा और हम लेंगे मेल्ट की हुई chocolate, साइड में भी इस तरह से लगा करके बढ़िया से देखिए हमने लगा दिया है। फिर हम इस पर लगा रहे हैं जेम्स। तो यहाँ पर हम कलरफुल बना रहे हैं अपने बेटे के लिए बढ़िया सा cake. तो देखिए जेम्स लगाने के बाद कितना मतलब बढ़िया लग रहा है ना, एकदम कलरफुल, मज़ा ही आ रही है। खाने में भी इसका टेस्ट बहुत यमी रहता है। तो इसके ऊपर बीच में हमने लगा दिए ये chocolate बॉल्स, बहुत आराम से मिल जाती हैं ये सभी चीज़ें मार्केट में। तो लीजिए भाई, हमने तो अपने बेटे के लिए सिर्फ 5 मिनट में हैप्पी हैप्पी chocolate cake बना करके तैयार कर लिया।